अब सर्प्रेग्नेंसी के दौरान गर्बवती स्प्री को काफी ज्यादा डर्ड लगने लगता है कि आने बारे 9 महीने किस तरीके से बीतेंगे और जब भी प्रसक की बारी आएगी तो उसे किस प्रकार का दर्ड उठेगा और क्या वो दर्ड महसूस कर पाएगी और क्या उस दर्ड से अपने आपको निजात दिला पाएगी ये सारे डर्ड गर्बवती महिला के मन में काफी ज्यादा हो जाते हैं इसलिए मैं अपनी आज किये वीडियो लेकर आई हूँ ताकि आप प्रेगनेंसी के डर्ड को आसानी से अपने आप से दूर कर सके हैं प्रेगनेंसी के डर्ड को टोकोफोबिया भी कहते हैं जो बाकी फोबियास की तरह ही होता है यदि आप प्रेगनेंट है और आपको प्रेगनेंट लेडिस को देखकर डर लगता है या फिर अपनी प्रेग्रेंसी को लेकर डर लगता है तो आपको किसी अच्छे साइक्याटर से कंसर्ण करने की जरुद है ताकि आप अपने इस फोबिय से अपने आपको बाहर निकाल पाएं पॉइंट नमबर तू जिस तरीके से लोगों को मकडी से, साप से, बिच्छू से बहुत ज्यादा डर लगता है ठीक उसी प्रकार कई महिलाओं को बच्चे को जनन देने से भी डर लगता है क्योंकि ये बार हर मा अच्छी तरीके से जानती है कि जब भी वो बच्चे को जनन देती है तो उसे काफी ज्यादा दर्द का सामना करना पड़ता है इसलिए वो कई बार इस चीज से भी बहुत दर जाती है पॉइंट नमबर थ्री कई बार महिलाओं को 40 की उम्रों के बाद जब ही वो गर्मवती बनती है तो भी डर लगता है उन्हें ऐसा लगता है कि 40 के बाद उन्होंने कंसीर तो कर लिया है लेकिन क्या उनका बच्चा हेल्दी पैदा होगा या फिर नहीं तो दोस्तो इस तरीके इसका डर अगर आपको भी सताता है तो आपको अच्छे तरीके से अपने मन पर और तनाव पर काबू पाने की जरूरत है ताकि आप अपनी प्रेगनसी को बिना किसी डर के इंजॉय कर सके इस वीडियो को देखे और अपने डर को भगाईए और मेरी ब्यूटी और हलसे रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजे